ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों, आज मैं आपको शिव महापुराण की कथा सुना रहा हूँ। आप सभी भक्तजन इस कथा को श्रद्धा पूर्वक मन लगाकर सुने। भगवान शिव जी आप सभी की मनोकामना पूर्ण करेंगे और आप सभी के कष्टों को हर लेंगे। इतनी कथा सुनकर नारद जी ने कहा, हे पिता, आप मुझे त्रयोदशी व्रत का महात्म सुनाने की कृपा कीजिए। ब्रह्मा जी बोले, हे पुत्र, शिव जी का ध्यान धरने वाले मनुष्य संसार में परम धन्य हैं। जो मनुष्य अन्य सब धर्मों को त्याग कर केवल भगवान सदाशिव का पूजन करते हैं, वे भवबंधन से छूटकर मुक्ति पद को प्राप्त करते हैं। जो मनुष्य श्रद्धा पूर्वक त्रयोदशी का व्रत धारण करता है, उस पर शिव जी सदैव अपनी कृपा बनाए रहते हैं। त्रयोदशी का व्रत करने से शिव जी के चरणों में प्रेम बढ़ता है। ऐसे मनुष्य को सभी रिद्धि सिद्धियां अनायास ही प्राप्त हो जाती हैं। हे नारद, त्रयोदशी के व्रत में भगवान सदाशिव का पूजन प्रदोष काल में करना चाहिए। इस व्रत में भगवान शंकर के अतिरिक्त अन्य किसी देवता की पूजा करना उचित नहीं है। जो मनुष्य प्रदोष व्रत धारण करता है वह कभी भी दरिद्री नहीं रहता। प्रदोष काल में भगवान सदाशिव की पूजा करना ही श्रेष्ठ है। ऐसी पूजा करने वाले लोग धन, संतान, स्त्री, पुत्र आदि सभी वस्तुओं को प्राप्त करते हैं। प्रदोष काल में सभी देवता भगवान सदाशिव का पूजन करने के लिए उनकी शरण में जाते हैं। उस समय शिवजी शिवरानी सहित सिंहासन पर शोभायमान होते हैं। हे नारद, प्रदोष काल में शिवजी की जो सभा जुड़ती है उसका कुछ वर्णन इस प्रकार है कि उस समय सब देवता तथा ऋषि मुनि शिव गिरजा के चारों ओर बैठकर उनका भजन तथा कीर्तन करते हैं। विष्णु जी मृदंग बजाते हैं, मैं करताल बजाता हूँ, सरस्वती वीणा बजाती हैं, लक्ष्मी गीत गाती हैं, तुम भी वीणा बजाते हो। अन्य सब देवता तथा उपदेवता सेवा में खड़े रहकर उनके यश का वर्णन करते हैं। इस प्रकार प्रदोष काल में सभी देवता शिवजी की सेवा में संलग्न रहते हैं। इतने पर भी यदि कोई मनुष्य शिवजी के अतिरिक्त किसी अन्य देवता का प्रदोष काल में पूजन करता है तो वह देवता पूजन करने वाले पर अत्यंत क्रुद्ध होकर यह कहता है कि कैसा मूर्ख है जो इस समय शिवजी का ध्यान न करके हमारी पूजा कर रहा है। इसलिए यही उचित है कि प्रदोष काल में अन्य सबको त्याग कर केवल भगवान सदाशिव का ही पूजन किया जाए। इस संबंध में मैं तुम्हें एक विचित्र आख्यान सुनाता हूँ, उसे ध्यानपूर्वक सुनो। हे नारद, दक्षिण दिशा में विदर्भ नामक देश में सत्यरथ नामक एक राजा राज्य करता था। वह न्याय तथा दया का आश्रय लेकर धर्मपूर्वक अपनी प्रजा का पालन करता था।
इसलिए उसके राज में कोई भी दुखी न था। एक बार साल्व नामक राजा ने उसके नगर पर चढ़ाई कर दी। उस युद्ध में राजा सत्यरथ मारा गया। तब उसकी रानी नगर से भागकर बाहर विपिन की ओर चल दी। रात भर चलती हुई वह सवेरे एक तालाब के समीप पहुँची तो वहाँ उसने शुभ लग्न में एक पुत्र को जन्म दिया। प्रसव के उपरांत रानी को ज़ोर की प्यास लगी, जिससे वह तालाब के तट पर पानी के लिए जा पहुँची। जैसे ही उसने तालाब में से पानी को हाथ आगे बढ़ाया, वैसे ही एक घड़ियाल ने उसे निगल लिया। इस प्रकार रानी भी मृत्यु को प्राप्त हो गई। तब वह बालक अपने स्थान पर अकेला पड़ा हुआ क्षुधा तृष्णा से व्याकुल हो रुदन करने लगा। हे नारद, उस बालक को रोते हुए देखकर शिवजी को बहुत दया आई। तब उनकी कृपा से एक विधवा ब्राह्मणी अपने पाँच वर्षीय पुत्र को साथ लिए उसी स्थान पर जा पहुँची, जहाँ वह बालक पड़ा हुआ था। जिस समय वह स्त्री उस बालक को अकेला पड़ा हुआ देखकर आश्चर्य में भरकर यह विचार कर रही थी कि इस नवजात शिशु को यहाँ कौन छोड़ गया है तथा इसका पालन किस प्रकार होगा। उसी समय भगवान सदा शिव जी एक भिक्षुक ब्राह्मण का स्वरूप धारण कर उस स्थान पर जा पहुँची और ब्राह्मणी से कहने लगे, हे ब्राह्मणी, तुम संदेह त्याग कर इस बालक का पालन करो। हे नारद, ब्राह्मण रूपी शिवजी के मुख से यह वचन सुनकर उस विधवा ब्राह्मणी ने कहा, हे महात्मन, आप मुझे इस बालक के पूर्व जन्म का वृतांत सुनाने की कृपा करें। शिव जी बोले, हे ब्राह्मणी, यह बालक पूर्व जन्म में एक राजा का पुत्र था। एक समय यह त्रयोदशी व्रत का धारण करके शिव जी का पूजन कर रहा था। उसी समय इसे अपने सेवकों द्वारा नगर में उत्पात होने की सूचना मिली। तब यह अपने पूजन को अधूरा छोड़कर शत्रु को देखने के चल दिया। जब इसने उत्पात मचाने वाले व्यक्ति को देखा तो क्रुद्ध होकर अपनी तलवार द्वारा उसका सिर काट डाला। तदुपरांत यह उसी अशुद्ध दशा में भोजन करने चला गया तथा पूजन को पूर्ण करना भूल गया। इसी अपराध के कारण यह अब विदर्भ देश नरेश के यहाँ उत्पन्न होकर ऐसी बुरी दशा को प्राप्त हुआ। हे ब्राह्मणी, त्रयोदशी का व्रत त्याग देने पर किसी भी मनुष्य को सुख नहीं मिल सकता। इसकी माता ने अपने पूर्व जन्म में अपनी सौत को छल द्वारा मार डाला था। उसी अपराध के कारण इस जन्म में उसे घड़ियाल खा गया है। तुम्हारे साथ जो एक पुत्र है, उसके पूर्व जन्म का वृतांत यह है कि इसने पूर्व जन्म में कोधान का दान ग्रहण किया था, इसलिए अब यह दरिद्री बनकर तुम्हारे बालक के रूप में उत्पन्न हुआ है। अब तुम्हें उचित है कि तुम अपने बालक की तरह इस राजपुत्र की देखभाल करो। जब ये बालक कुछ बड़े हो जाएँ, तब तुम इन दोनों से शिवजी का पूजन कराना। शिव पूजन के प्रताप से ये दोनों सब प्रकार की संसारी धन संपत्तियों को प्राप्त करेंगे तथा तुम्हें भी सुख पहुंचावेंगे। मृत्यु के उपरांत तुम तीनों ही मुक्ति पद को प्राप्त करोगे। इतना कहकर भगवान सदाशिव ने उस ब्राह्मणी को अपने मुख्य स्वरूप का दर्शन दिया। उस रूप को देखकर ब्राह्मणी ने अत्यंत प्रसन्न हो दंडवत प्रणाम तथा स्तुति की। तत्पश्चात शिवजी अंतर्ध्यान हो गए।
नारद जी ने कहा, हे पिता, इसके पश्चात क्या चरित्र हुआ? ब्रह्मा जी बोले, हे पुत्र, वह ब्राह्मणी उस राजपुत्र को तथा अपने पुत्र को साथ लेकर चक्र नामक नगर में आकर रहने लगी। वह भिक्षाटन करके उन बालकों का पालन करती थी। कुछ समय बाद जब वे बालक बड़े हुए तो उन्होंने सुगमता पूर्वक सभी विद्याओं का ज्ञान प्राप्त कर लिया। एक दिन उन दोनों बालकों ने शांडिल्य मुनि को अपने शिष्यों सहित भगवान सदाशिव के गुणों का वर्णन करते हुए देखा। तब वे उनसे मंत्र लेकर शिव जी की आराधना करने लगे। मुनि के उपदेश से उन्होंने प्रदोष व्रत रखना भी आरंभ कर दिया। हे नारद, जब उन्हें व्रत करते हुए चार महीने व्यतीत हो गई, तब यह घटना घटित हुई कि एक दिन वे दोनों नदी में स्नान करके शिवजी का बाना धारण किए अपने घर को लौट रहे थे कि उन्हें मार्ग में शिवजी की कृपा से धन से भरा हुआ एक घड़ा दिखाई दिया। वे उस घड़े को उठाकर अपनी माता के पास ले आए। उस धन को देखकर माता ने यह आज्ञा दी कि तुम दोनों इस धन को बराबर बराबर बांट लो। यह सुनकर राजपुत्र ने उत्तर दिया, हे माता, इस धन को तुम्हारे पुत्र ने पाया है, अस्तु मैं इसे ग्रहण नहीं करूंगा। भगवान सदाशिव जब मुझ पर कृपा करेंगे तब मैं स्वयं ही अपार धन प्राप्त कर लूंगा। इतना कहकर उस राजपुत्र ने वह संपूर्ण धन ब्राह्मणी के पुत्र को दे दिया और स्वयं पहले के समान से पूजन एवं प्रदोष करता रहा। हे नारद, इसी प्रकार जब एक वर्ष और व्यतीत हो गया, तब एक दिन वे दोनों किसी वन में जा पहुंचे। वहां एक परम सुंदरी गंधर्व कन्या खड़ी हुई थी। राजपुत्र उस कन्या के पास जा पहुंचा। वह कन्या भी राजपुत्र को देखकर प्रेम में मग्न हो गई। तदुपरांत दोनों में परिचय का आदान प्रदान हुआ। उस कन्या ने कहा, हे राजपुत्र, मैं कोद्रवक नामक गंधर्व की पुत्री हूँ। मेरा पिता सभी गंधर्वों का राजा है। मैं गान विद्या में अत्यंत प्रवीण हूँ। यह सब भगवान सदाशिव की कृपा ही है जो मैंने यहाँ तुमको प्राप्त किया है। अब तुम मेरे पति बनना स्वीकार करो। यह कहकर उसने राजपुत्र के कंठ में एक मोतियों की माला पहना दी। तब राजपुत्र ने कहा, हे गंधर्व पुत्री, मैं जाति पाति से बहिष्कृत तथा राज्य से हीन हूँ। अभी तो तुमने अपने पिता की आज्ञा भी प्राप्त नहीं की है। इस प्रकार माला पहनाना कहाँ तक उचित है? गंधर्व पुत्री ने उत्तर दिया, हे स्वामिन, मैं अपने माता पिता से आज्ञा लेकर तुम्हारे पास साथ विवाह करूंगी और तुम्हारी रानी बनकर रहूंगी। तुम आज से तीसरे दिन अमुक स्थान पर आ जाना, वहीं मेरी व तुम्हारी पुनः भेंट होगी। इस प्रकार कहकर वह गंधर्व कन्या चल दी। तब राजपुत्र भी अपने घर लौट आया। हे नारद, तीसरे दिन जब वह राजपुत्र निश्चित स्थान पर पहुंचा तो वहां उसने गंधर्व कन्या तथा उसके पिता को पहले से ही उपस्थित पाया। उस समय गंधर्व राज ने राजपुत्र को संबोधित करते हुए इस प्रकार कहा, हे राजपुत्र, मैं भगवान सदाशिव के यहाँ नृत्य गायन करने के लिए गया था। वहाँ श्री शंकर जी ने मुझे यह बताया कि पृथ्वी पर धर्मगुप्त नामक एक राजपुत्र अपने माता पिता तथा राज्य से हीन होकर आज तक गुरु के उपदेश द्वारा त्रयोदशी का व्रत कर रहा है।
उसके व्रत के प्रभाव से उसके सभी पितर पापों से मुक्त होकर हमारे लोक में आ पहुँचे हैं। अस्तु तुम्हें उचित है कि अब तुम राजपुत्र के समीप पहुंचकर उसकी सहायता करो, जिससे वह अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त कर फिर से अपने सिंहासन पर आरूढ़ हो सके। हे राजपुत्र, शिवजी की उस आज्ञा अनुसार मैं तुम्हारे पास आया हूँ। सर्वप्रथम मैं अपनी पुत्री का विवाह तुम्हारे साथ किए देता हूँ। इसके अनंतर मैं तुम्हारे शत्रु का नाश करके तुम्हारा राज्य वापस दिलाऊंगा। तुम अपने राज्य को फिर प्राप्त करके अपनी रानी सहित संसारी भोग भोगोगे तथा अंत में शिवलोक को प्राप्त होंगे। इतना कहकर गंधर्वराज ने अपनी पुत्री का विवाह उस धर्मगुप्त नामक राजपुत्र के साथ कर दिया। तदुपरांत वह राजपुत्र के सब शत्रुओं का नाश कर आया और उसे उसका राज्य वापस दिला दिया। इतना सब चरित्र करने के उपरांत गंधर्व अपने देश को लौट गया। तब राजा धर्मगुप्त अपनी रानी सहित सुखपूर्वक राज्य करने लगा। उसने अपनी माता के समान ब्राह्मणी को तथा उसके पुत्र को भी अपने पास बुला लिया। हे नारद, त्रयोदशी का व्रत इस प्रकार चारों पदार्थों को देने वाला है। जो लोग इस चरित्र को पढ़ते, सुनते अथवा दूसरों को सुनाते हैं, उन्हें भी दोनों लोकों में अत्यंत आनंद प्राप्त होता है। ब्रह्मा जी ने कहा, हे नारद, पुरातन काल में एक बार देवताओं तथा दैत्यों में बड़ा युद्ध हुआ। देवताओं के अधिपति इंद्र थे और दैत्यों का अधिपति वृत्रासुर था। उस युद्ध में वृत्रासुर ने अपना शरीर इतना बढ़ाया कि किसी भी देवता में उसका सामना करने की सामर्थ्य नहीं रही। तब सब देवता युद्ध स्थान को छोड़कर भाग खड़े हुए और बृहस्पति जी की शरण में जाकर इस प्रकार कहने लगे, हे प्रभु, वृत्रासुर ने हमें युद्ध क्षेत्र में पराजित कर भगा दिया है। हम में इतनी शक्ति नहीं है कि जो किसी भी प्रकार उसका सामना कर सकें। अस्तु आप कृपा करके कोई ऐसा उपाय बतलाइए जिससे हमें विजय प्राप्त हो। हे नारद, देवताओं की प्रार्थना सुनकर बृहस्पति ने भगवान सदाशिव का ध्यान धरते हुए उत्तर दिया, हे देवताओं, यह वृत्रासुर अपने पूर्व जन्म में चित्ररथ नामक एक राजा था। इसने विधि पूर्वक त्रयोदशी का व्रत धारण किया था तथा शिवजी की सेवा करके उनकी कृपा प्राप्त की थी। परंतु शिवरानी द्वारा शाप दिए जाने के कारण यह इस जन्म में वृत्रासुर बनकर प्रकट हुआ है। अस्तु यदि तुम वृत्रासुर पर विजय प्राप्त करना चाहते हो तो प्रदोष व्रत धारण कर भगवान सदाशिव का पूजन करो। प्रदोष व्रत धारण करने वाला मनुष्य अपने संपूर्ण मनोरथों को प्राप्त करता है। हम तुम्हें प्रदोष व्रत की विधि बतलाते हैं, उसे ध्यानपूर्वक श्रवण करो। हे देवताओं, प्रदोष का प्रारंभ कार्तिक मास से करना चाहिए। इस प्रकार प्रत्येक मास की त्रयोदशी तिथि को व्रत करके एक वर्ष पर्यंत शिव जी का पूजन करना चाहिए। यदि कभी शुक्ल पक्ष में त्रयोदशी के दिन शनिवार पड़े तो वह अति उत्तम फल देने वाला होता है।
जब संध्या काल से पूर्व प्रदोष काल आवे तब किसी प्रसिद्ध शिवलिंग का पूजन करें। तदुपरांत स्नान कर मौन धारण करें तथा गौ घृत से बहुत से दीपक जलावें। इन दीपकों की संख्या एक सौ से लेकर सहस्त्रों तक उचित है। यदि इतने दीपक जलाने की सामर्थ्य न हो तो दस बीस दीपक अवश्य जलाने चाहिए। इसके उपरांत सब प्रकार की सामग्री श्रेष्ठ नैवेद्य प्रेम पूर्वक शिव जी की भेंट करें तथा शतरुद्री का पाठ श्रवण करें। अंत में दो सौ बार शिवलिंग की परिक्रमा करके ब्राह्मणों को भोजन करावें, फिर स्वयं भी भोजन करें। हे देवताओं, यदि इस उपाय से तुम सब लोग व्रत करोगे तो भगवान सदाशिव तुम पर अत्यंत प्रसन्न होकर तुम्हें वृत्रासुर पर विजय प्राप्त करने की शक्ति प्रदान करेंगे। बृहस्पति के मुख से यह वचन सुनकर सभी देवता अत्यंत प्रसन्न हुए। तदुपरांत उन्होंने अपने गुरु की आज्ञा के अनुसार प्रदोष व्रत धारण किया। फिर शिवजी की कृपा का आश्रय लेकर जब उन्होंने वृत्रासुर के साथ युद्ध किया और इंद्र के वज्र द्वारा वृत्रासुर मृत्यु को प्राप्त हुआ, तब अपने शत्रु पर विजय प्राप्त कर सभी देवता अत्यंत प्रसन्न हुए। इतनी कथा सुनाकर ब्रह्मा जी ने कहा, हे नारद, अब मैं तुम्हें त्रयोदशी के व्रत की अन्य विधि सुनाता हूँ। उसे जान लेने पर।